हेलो टू एवरीवन, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ के चैप्टर Trigonometry को, जिसको हिंदी में बोलते हैं त्रिकोणमितीय। ये डिपेंड किससे होगा? क्लास टेंथ की बुक HM पब्लिकेशन पर, और HM पब्लिकेशन में ये एक्सरसाइज 10.1 में रखी गई है, यानी 10.1 की एक्सरसाइज आज हम लोग डील करेंगे, जिसका नाम है Trigonometry। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इससे पहले हम लोगों को Trigonometry के बारे में कुछ बेसिक्स पता होना चाहिए, जैसे कि इसका एक फॉर्मूला होते हैं रेशियो वाले, यानी आनुपातिक सूत्र। इस फॉर्मूला पर ही, जिसमें लगभग छः फॉर्मूले होंगे, इस पर ही ये पूरी एक्सरसाइज डिपेंड है। तो पहले देखते हैं इसकी बेसिक्स को। तो पहले हम बनाते हैं एक ट्राइंगल, जो कि होगा राइट एंगल ट्राइंगल, यानी ये लेट कर लेते हैं ए, ये बी और ये सी, यानी हमारे पास एक ट्राइंगल है ए बी सी, और इस ट्राइंगल में एंगल जो बी है वो है 90 डिग्री। ये रहा एंगल बी जो कि है 90 डिग्री। तो यहाँ पर समझना क्या है कि जब भी हम इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे उसके लिए ज़रूरी है कि जो ट्राइंगल हो वो 90 डिग्री वाला ही हो, यानी वो ट्राइंगल कैसा हो, राइट एंगल ट्राइंगल। हालांकि विदाउट जो राइट एंगल ट्राइंगल होता है उस पर भी हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं, बट उसका फॉर्मूला अलग होता है जो कि हम लोग के सिलेबस में नहीं है। तो हम लोग को सिर्फ इतना समझना है कि इस फॉर्मूले को लगाने से पहले हमें ये चेक करना पड़ेगा कि ट्राइंगल राइट एंगल ट्राइंगल है या नहीं, यानी एक एंगल कोई भी 90 डिग्री बना रहा है कि नहीं। उसके बाद क्या देखना है, ये पहला पॉइंट हो गया। उसके बाद ये देखना है कि इसमें जो थीटा एंगल होगा वो क्या होगा, यानी इससे पहले जो हम लोग लेट कर लेते थे हम लोग उसको एक्स कहते थे, इसमें हम लोग जो भी एंगल लेट करेंगे, जो रिक्वायर्ड एंगल होगा, जो हमें पता करना होगा, उस एंगल को इसमें नाम देते हैं थीटा। तो यहाँ पर लेट कर लेते हैं थीटा। अब ये थीटा यहाँ पर भी हो सकता है या यहाँ पर भी हो सकता है। तो मान के चलते हैं कि एंगल सी जो होगा थीटा होगा। तो क्या देखा हमने, ट्राइंगल ए बी सी में एक एंगल फिक्स किया जो कि 90 डिग्री है और एक एंगल फिक्स किया जो कि थीटा है। जैसे इसमें हम लोग इस केस में एंगल सी को थीटा मान रहे हैं। तो अब समझना क्या है हमें कि जो 90 डिग्री होता है उसके जो अपोजिट साइड होती है, जैसे ये ए सी साइड है, यानी एंगल बी के अपोजिट साइड कौन सी है, ए सी। तो इस ए सी को बोल देंगे हम लोग हाइपोटेनस। फिर जो गिवन एंगल होगा यानी जो थीटा होगा उसके सामने वाली साइड जो होगी यानी उसके अपोजिट जो साइड होगी, यहाँ पे लिख लेते हैं एंगल की, एंगल सी के अपोजिट साइड है ए बी, इसको नाम क्या दे देते हैं हम लोग, परपेंडिकुलर हाइट। और जो लास्ट में एक साइड बचती है जो इस केस में बी सी है, उसको नाम देते हैं बेस। ये हो गया बेस। यानी यहाँ पर ये समझ सकते हैं कि एंगल बी के सामने कौन है, हाइपोटेनस, तो ए सी हो जाएगा इस केस में हाइपोटेनस। एंगल सी के सामने कौन है, ए बी, तो इस केस में ए बी कौन है, परपेंडिकुलर हाइट। और नीचे जो साइड बच गई यानी एंगल ए के सामने जो साइड है यानी बी सी, वो हो जाएगा बेस।
तो इस हिसाब से हमें ट्राइंगल के जो साइड्स हैं उसके नाम मिल गए, एक है हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर हाइट और एक है बेस। तो इससे रिलेटेड एक फॉर्मूला यहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं, उस फॉर्मूले को कहते हैं हम लोग पाइथागोरस थ्योरम। यानी क्या समझ में आया कि पहले राइट एंगल ट्रायंगल होना चाहिए, उसके बाद उसके बाद ये सारी साइड्स होंगी और इन साइड्स का यूज़ क्या किस में करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम में। आप सभी ने पाइथागोरस थ्योरम पढ़ी होगी, नहीं तो यहाँ पर एक फॉर्मूला लिख लेते हैं हम लोग, सिंपल फॉर्मूला होता है। ये होता है जो हाइपोटेनस होती है उसका स्क्वायर और जो रिमेनिंग साइड्स होती हैं यानी परपेंडिकुलर हाइट और बेस, इनके स्क्वायर के सम के इक्वल होते हैं हाइपोटेनस का स्क्वायर। यानी हाइपोटेनस का जो स्क्वायर होता है वो परपेंडिकुलर हाइट और बेस के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है। ये होती है पाइथागोरस थ्योरम। यानी मेनली हम लोग इनका यूज़ करेंगे। ये फॉर्मूला नंबर वन हो गया, H square equals to P square plus B square. अब देखते हैं जो Trigonometry में जो अलग फॉर्मूले इस एक्सरसाइज में यूज़ होने हैं। तो पहले हम लोग जान लेते हैं कि Trigonometry में कुछ फंक्शंस होते हैं जो Trigonometry फंक्शंस कहलाते हैं। जैसे पहला फंक्शन है साइन थीटा, या अमूमन इसको साइन बोलते हैं। दूसरा हो जाएगा cos, third one is tan. इसमें ध्यान रखना बोर्ड में किसी भी स्पेलिंग को यू मिला के नहीं लिखना है, क्योंकि इसमें अलग अलग मतलब होता है, यानी एस अलग होना चाहिए, आई अलग और एन अलग होना चाहिए। इसको हम लोग मिला के यूँ डिज़ाइन से नहीं लिख सकते। उसके बाद फोर्थ नंबर होता है कॉसेक, उसके बाद सेक और लास्ट है कॉट। अब क्योंकि इसमें हम अपने आप से एक एंगल मानते हैं थीटा, तो इसलिए इस सभी का नाम हो जाता है sine theta, cos theta, tan theta, cosec, sec और कॉट थीटा। तो इनके हम लोग को फॉर्मूले याद करने होंगे जो कि रेशो बनाते होंगे। तो जैसे साइन थीटा होता है, यहाँ पर ले लेते हैं ट्राइंगल फिर से। यहाँ पर हमने क्या देखा था, ये 90 था, इसके सामने हो जाएगा हाइपोटेनस, ये थीटा था, इसके सामने हो जाएगा परपेंडिकुलर हाइट और ये हो जाएगा बेस। तो हम लोग फॉर्मूला देखते हैं रेशियो वाला डायग्राम के थ्रू। तो साइन थीटा होता है पी अपॉन एच, यानी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, यानी जो परपेंडिकुलर हाइट की वैल्यू होगी उसको लिखना है अपॉन जो हाइपोटेनस की वैल्यू होगी उसको लिखना है। कॉस थीटा क्या होता है, इसी तरीके से बी अपॉन एच, यानी इसमें बेस की वैल्यू अपॉन हाइपोटेनस की वैल्यू। टेन थीटा क्या होता है, टेन थीटा असल में इन दोनों का यानी साइन और कॉस का डिवाइड होता है, यानी अगर डिवाइड करें तो एच एच कैंसिल हो जाएगा, तो इस हिसाब से बचेगा पी अपॉन बी। या इसको ऐसे डायरेक्ट भी याद कर सकते हैं कि इसकी वैल्यू हो जाएगी पी अपॉन बी। कॉसेक क्या होता है, कॉसेक होता है just reverse of sine theta, यानी अगर ये पी अपॉन एच है तो ये हो जाएगा H upon P. Sec theta भी होता है रिवर्स ऑफ कॉस थीटा, यानी अगर ये बी अपॉन एच है तो ये हो जाएगा एच अपॉन बी।
P upon B tan theta होता है तो इसका रिवर्स होता है कॉट थीटा, यानी पी अपॉन बी है तो हो जाएगा बी अपॉन पी। तो इस हिसाब से ये छः के छः फॉर्मूले हम लोग को लर्न करने पड़ेंगे इस एक्सरसाइज को डील करने के लिए, इसके बिना एक्सरसाइज नहीं की जा सकती। तो ये फॉर्मूला दूसरा नंबर हो गया जिसके हम लोग को यूज़ करने हैं। अब हम डायरेक्ट स्टार्ट कर सकते हैं एक्सरसाइज। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि sine theta equals to three upon five हो तो वैल्यू फाइंड करो टेन थीटा कितना होगा। ये HM Publications की एक्सरसाइज 10.1 का क्लास टेन की क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। तो यहाँ से हम लोग चालू करते हैं। एक चीज़ ध्यान रखना, अगर ये फाइंड करना होगा तो सॉल्व करते टाइम हम लोग को यहाँ पे लिखना होगा सॉल्यूशन। तो सॉल्यूशन क्या होगा, देखो सबसे पहले हम लोग को क्या एक ट्रायंगल बनाना है, तो यहाँ पर ए बी सी है, तो लिखते हैं अब क्या हम लोग यहाँ पे देखते हैं गिवन क्या है साइन थीटा की value, sine theta equals to दिया है थ्री अपॉन फाइव, ये क्या है गिवन है, गिवन। बट हम क्या जानते हैं कि साइन थीटा की वैल्यू होती है, अभी पीछे फॉर्मूले पढ़ा, यहाँ पर लिख लेते हैं अपॉन में, हम लोग एक ट्रिक ले लेते हैं कि यहाँ देखो लिखा है साइन थीटा के लिए पी बी और ये पी, यानी ऊपर लिख लेते हैं पी बी और पी, अपॉन में कॉसेक में क्या होगा एच एच और बी, एच एच और बी। ये एक ट्रिक होती है थोड़ा याद करने के लिए कि देखो अगर पहले साइन लिखना तो साइन ही हो जाएगा, फिर कॉस और ये फिर हो जाएगा टेन। साइन की वैल्यू कितनी हो जाएगी पी अपॉन एच, ये देखो पी अपॉन एच, उसके बाद कॉस हो जाएगा बी अपॉन एच, तो देखो ये लिखा है बी अपॉन एच, और टी हो जाएगा पी अपॉन बी, यानी हो जाएगा पी अपॉन बी। अब इनकी वैल्यू नीचे से ले लेते हैं, कॉसेक सेक और कॉट। कॉसेक क्या होगा H upon B, H upon P, ये देखो एच अपॉन पी, उसके बाद सेक और उसके बाद कॉसेक, सॉरी कॉट। तो ये लिख लेते हैं यहाँ पर, ये हो जाएगा पी बी और P upon H H B, तो ये हो जाएगा एच एच और बी। ये एक ट्रिक होती है ताकि हम लोग हेजिटेशन में इसके फॉर्मूले भूल ना जाए, बाकी याद कर लो तो और ही अच्छा है। तो लिखते हैं साइन थीटा, हम लोग क्या जानते हैं साइन थीटा की वैल्यू होती है पी अपॉन एच, ये वी नो दैट, यानी हम लोग जानते हैं वी नो दैट. अब साइन थीटा की वैल्यू उसने ये दी है और हम जानते हैं ये, यानी ये दोनों वैल्यूज़ क्या होंगी इक्वल होंगी। रेशियो अगर हम लोग कंपेयर करें तो यहाँ लिखते हैं बाय कंपेयरिंग, हम लोग को क्या पता चलेगा कि साइन थीटा इक्वल्स टू जो थ्री अपॉन फाइव है उसमें थ्री जो होगा वो पी होगा और जो एच होगा फाइव, यानी पी जो होगा परपेंडिकुलर हाइट और एच हो जाएगा फाइव। यानी देखो ये वैल्यू उसके इक्वल है और ये वैल्यू उसके इक्वल है, यानी ऊपर वाला नंबर ऊपर वाले के इक्वल, नीचे वाला नंबर नीचे वाले के इक्वल, यानी पी इक्वल्स टू हो जाएगा रेशियो में थ्री और एच हो जाएगा रेशियो में फाइव। तो अब यहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं पाइथागोरस। पी की वैल्यू कितनी है थ्री, हम जानते हैं पी क्या होता है, यहाँ पे पहले ड्रॉ कर लेते हैं, ये होगा नाइन्टी डिग्री, ऑफकोर्स ये नाइन्टी होगा और ये हो जाएगा, हम लोग लेट कर लेते हैं थीटा। अब थीटा यहाँ पर अगर लेट करेंगे तो इसके सामने हो जाएगा परपेंडिकुलर हाइट, अगर थीटा यहाँ लेट करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा। हम लोगों ने पीछे इस पर इसको लेट किया तो हम लोग यही लेके चलते हैं, तो थीटा के सामने कौन हो जाएगा परपेंडिकुलर हाइट, नाइन्टी के सामने कौन हाइपोटेनस, बचा कौन बेस।
तो पी की वैल्यू कितनी, थ्री, यानी हो जाएगा पी की वैल्यू थ्री हो गई। एच की वैल्यू कितनी, फाइव, यानी हो जाएगा फाइव। तो हमें ओवरऑल देखना है कि बेस बचा हुआ है, इसको निकाल लें। तो हम लोग लगाते हैं पाइथागोरस, इसको बेस को लेट कर लेते हैं एक्स। तो क्या फॉर्मूला था, फॉर्मूला था पाई, यहाँ पे लिखेंगे in triangle A B C by Pythagoras theorem. क्या होगी, हम जानते हैं पाइथागोरस थ्योरम की H square equals to P square plus B square होता है। तो एच की वैल्यू कितनी थी, एच की वैल्यू हमें पता है फाइव है, तो हो जाएगा इसका five square equals to P की वैल्यू कितनी है थ्री, तो हो जाएगा थ्री स्क्वायर, और बी की वैल्यू हमें नहीं पता है तो इसको लेट किया था एक्स, यानी हो जाएगा एक्स स्क्वायर। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, ये सिंपल इक्वेशन हो गई। फाइव स्क्वायर का मतलब कितना ट्वेंटी फाइव, थ्री का स्क्वायर कितना नाइन, एक्स स्क्वायर फाइंड करना है। अब नाइन की वैल्यू जब इधर भेजेंगे तो हो जाएगा नाइन माइनस में एक्स स्क्वायर। ये सब बेसिक्स ऑफ मैथमेटिक्स है। अगर आपने, अगर आपको इसमें भी दिक्कत है तो इस चैनल पर बेसिक ऑफ मैथमेटिक्स नाम की प्लेलिस्ट है, उस पर जाके इसको जरूर देख लेना, ताकि जितनी कन्फ्यूजन है वो उसको दूर कर सको। तो यहाँ पर सॉल्व करते हैं, ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन हो जाएगा sixteen equals to x square. अब जानते हैं एक्स स्क्वायर है, स्क्वायर जाएगा इधर साइड, ये हो जाएगा रूट में, और सिक्सटीन का रूट होता है फोर, प्लस माइनस फोर, या आ, हम लोग डिस्टेंस में प्लस फोर लिखते हैं। तो एक्स की वैल्यू हो गई फोर, यानी यहाँ पर देख लो कि जो बेस होगा वो हो जाएगा फोर। यहाँ पे बेस कितना था फोर। अब यहाँ पर देखो हम लोगों को एच भी पता हो गया, पी भी पता है, और अब तो हम लोगों को बेस भी पता है। यानी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जो भी थे छः के छः हम लोग कोई भी निकाल सकते हैं। हालांकि इसमें टेन पूछा है, बट हम लोग इस बेस पे किसी को भी निकाल सकते हैं, क्योंकि जितने भी फॉर्मूले हैं किसी में पी बी पी या एच एच बी, इन सब में पी बी और एच, इन तीनों के अलावा कुछ भी नहीं आएगा। यानी जब हम लोग को तीनों को वैल्यू पता है तो हम लोग किसी भी फंक्शन की वैल्यू निकाल सकते हैं, चाहे वो टेन हो या कॉट। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम लोग को अब वैल्यू किसकी निकालनी है, टेन थीटा की। तो लिखेंगे now, now tan theta equals to, हम लोग जानते हैं क्या होता है टेन थीटा, यहाँ पे देखते हैं टेन थीटा हो जाएगा P upon B, P upon B, तो हो जाएगा टेन इक्वल्स टू पी की वैल्यू कितनी निकली थी, वो तो थी गिवन थी थ्री, बेस कितने निकला फोर, यानी इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा tan theta equals to three upon four. क्योंकि पहला क्वेश्चन था बेसिक्स था, इसलिए इसको हम लोग ने थोड़ा धीमे धीमे समझा। अब आगे आने वाले क्वेश्चन सेम ऐसा ही होने वाले हैं, तो हम लोग अब पकड़ेंगे स्पीड। बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, लिखा है if cos theta equals to one upon three then find the value of sine theta, यानी हमें साइन थीटा की वैल्यू निकालनी है। यहाँ पर साइन नहीं होगा, यहाँ पर होगा साइन। सेम ऐसे क्वेश्चन है, यानी एक बार रेशियो दिया है, इस रेशियो से हमें तीसरी कोई साइड निकालनी होगी और उसके बाद कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। तो वैल्यू फाइंड करनी है तो यहाँ पर लिखेंगे सॉल्यूशन। इसमें भी वही करना है कि क्यों ना हम लोग पहले से ही बाई पाइथागोरस थ्योरम सारी साइड निकाल सकें।
पहले बनाते हैं ट्राइंगल, नेमिंग करते हैं। अब हर क्वेश्चन में यही करना है, तो इसलिए नेमिंग भी सेम रखो और थीटा भी सेम रखो। एंगल बी 90 डिग्री, ये कितना थीटा, थीटा के सामने कौन परपेंडिकुलर हाइट, 90 के सामने कौन हाइपोटेनस, और नीचे कौन बचा बेस। अब यहाँ पे चालू करते हैं। गिवन क्या है, गिवन है कि कॉस थीटा इक्वल्स टू होता है, दिया है मतलब वन अपॉन थ्री, और हम जानते हैं कॉस थीटा होता किसके इक्वल है। यहाँ पे लिखेंगे because cos theta equals to base upon hypotenuse, तो ये हो जाएगा ऊपर बेस और नीचे हो जाएगा हाइपोटेनस, यानी ये वैल्यू दी है बेस की, तो बेस हो जाएगा कितना वन, और ये वैल्यू हो जाएगी हाइपोटेनस की, यानी ये हो जाएगा थ्री। तो हाइपोटेनस पता है, बेस पता है, यानी अब की हम लोग को फाइंड करना है पी की वैल्यू, यानी परपेंडिकुलर। तो यहाँ पर लिख लेते हैं, लिखेंगे in triangle A B C by Pythagoras theorem. क्या होती है Pythagoras theorem? H square equals to P square plus B square. H की वैल्यू दी है थ्री, पी की वैल्यू फाइंड करनी है और बी की वैल्यू दी है वन, वन का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर कितना नाइन, ये होगा पी स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन। अब क्योंकि पी की वैल्यू निकालनी है, पी के पास प्लस वन में है, तो वन जब इधर शिफ्ट होगा तो प्लस से हो जाएगा माइनस में, तो nine minus one equals to P square, ये हो जाएगा eight equals to P square. अब जब स्क्वायर इधर भेजेंगे तो इसमें होगा रूट में, यानी पी की वैल्यू आ गई अंडर रूट एट। इसको और सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि रूट एट को हम लोग जानते हैं कि फोर मल्टीप्लाई टू ले सकते हैं रूट में। अब फोर जब रूट से बाहर निकलता है हो जाता है टू, क्योंकि फोर रूट होता है, स्क्वायर रूट होता है टू का, और अंदर क्या बच जाएगा सिर्फ और सिर्फ टू। चलिए पी की वैल्यू कितनी आ गई टू अपॉन रूट टू। तो अब हम लोग को यहाँ पर टू रूट टू वैल्यू पता है पी की। अब हम कुछ भी निकाल सकते हैं। वैल्यू किसकी निकालनी थी, साइन थीटा की, तो निकालते हैं। Now sine theta equals to होता है पी अपॉन एच। पी कितना निकाला है टू रूट टू, और हाइपोटेनस कितना था थ्री, तो ये हिसाब से, तो इस हिसाब से साइन थीटा हो जाएगा two root two upon three. Take a screenshot और बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। क्वेश्चन नंबर थ्री है cosec theta equals to two, यहाँ पर होल है यानी ऐसे कर सकते हैं two whole three upon five. यहाँ पे गिवन क्या है लिखते हैं cosec theta equals to two whole three upon five. इसको कैसे सॉल्व करते हैं ये भी बता चुके हैं। फाइव टू ज़ा टेन, नीचे मल्टीप्लाई और ऊपर प्लस, यानी कितना हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन और थ्री यानी थर्टीन अपॉन फाइव। और ये कितना दिया हुआ है कॉसेक थीटा, यानी कॉसेक थीटा की वैल्यू है थर्टीन अपॉन फाइव। तो वैल्यू फाइंड करो कि कॉस थीटा और, हाँ पहले टेन थीटा और कॉस थीटा ये क्या होंगे। इसमें वही काम करना है, तो सबसे पहले हम लोग करते हैं इसको लेट ये ट्राइंगल है, ट्राइंगल ए बी और सी, ये होगा थीटा, ये होगा 90, थीटा के सामने परपेंडिकुलर हाइट, 90 के सामने हाइपोटेनस और बचा कौन, बेस। कॉसेक थीटा क्या होता है हम लोग जानते हैं, हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर हाइट। तो यानी एच की वैल्यू है 13 रेशियो में और पी की वैल्यू है 5। निकालना किसकी वैल्यू है, बेस। फिर से लगाते हैं Pythagoras, in triangle A B C by Pythagoras theorem, जो कि क्या होगा, H square equals to P square plus B square. Her question में हम लोग को जब तक कि हम लोग को ये रेशियो वाले फॉर्मूले लगाने, सब में यही प्रोसेस रिपीट करना है। तो इस हिसाब से आपको फॉर्मूले याद भी हो जाएंगे और प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो एच की वैल्यू है 13, इसका स्क्वायर, पी यानी 5 स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, 13 का स्क्वायर होता है 169, इसका होता है 25 plus B square. 25 again यहाँ पर आएगा, यानी हो जाएगा one ninety one sixty nine minus twenty five equals to B square. तो ऐसे करते ये हो जाएगा 144 इक्वल्स टू बी स्क्वायर। स्क्वायर जब इधर आएगा तो रूट में, और ये रूट होता है 12 का, यानी बेस जो था वो कितने का था, 12 का। अब वैल्यू किसकी निकालनी है हमें, टैन थीटा की। तो टैन थीटा इक्वल्स टू कितना होता है, परपेंडिकुलर हाइट अपॉन बेस। तो पी कितना है था 5, बेस कितना निकाला है अभी 12, तो टैन थीटा की वैल्यू हो जाएगी 5 अपॉन ट्वेल्व। फिर क्या निकालना है, कॉस थीटा, इसको भी निकाल सकते हैं। कॉस थीटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनस। बेस कितना था 12, हाइपोटेनस कितना था 13, तो इस हिसाब से इसकी वैल्यू हो जाएगी फाइव अपॉन ट्वेल्व टेन की, और कॉस की वैल्यू हो जाएगी ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। अगला क्वेश्चन है sec theta equals to two. ये जो लिखा जा रहा है इसकी पूरी पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पे लिंक होगा, उसको आप लोग डाउनलोड कर लेना, तो पीडीएफ एक साथ देख सकते हो। क्वेश्चन है sec theta equals to two, तो फाइंड करो वैल्यू कॉट थीटा की। ये भी क्वेश्चन सेम वैसा ही है। तो यहाँ पर सेक थीटा दिया है तो हम लोग जानते हैं कि सेक थीटा इक्वल्स टू 2, नीचे कुछ नहीं होता तो ऑलरेडी हम लोग क्या मानते हैं 1, ये हम लोग को गिवन है सोल्यूशन में, ये हम लोग को गिवन है। फिर से अगेन ट्रायंगल बनाते हैं। सेक थीटा क्या होता है, एच अपॉन बी, यानी 2 होगा हाइपोटेनस, बी होगा 1, और ये होता है परपेंडिकुलर हाइट। इसको ड्रॉ कर लेते हैं 90 और ये हो जाएगा थीटा, थीटा के सामने परपेंडिकुलर, उसके सामने हाइपोटेनस, ये हो जाएगा ए बी और सी। अगेन हमें पी की वैल्यू फाइंड करनी है, इसको आप लोग खुद कर लेना, पहले पी की वैल्यू फाइंड कर लेना बाय पाइथागोरस थ्योरम, जब उसके बाद बी पी की वैल्यू आ जाए फिर लगा देना कॉट का फॉर्मूला। कॉट क्या हो जाता है, कॉट का फॉर्मूला होता है बी अपॉन पी। तो बेस तो दिया था वन और जो भी पी की वैल्यू आ जाएगी पाइथागोरस के थ्रू वहाँ पर यहाँ पर लिख सकते हैं, तो इस हिसाब से हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव दिया if tan theta equals to one upon root three then find the value of two tan theta upon one minus tan square theta. इसको हम लोग बाय थीटा की वैल्यू मतलब थीटा की वैल्यू फाइंड करके भी कर सकते हैं और डायरेक्ट वैल्यू पुट करके भी कर सकते हैं। तो अभी हम लोग वैल्यू पुट कर रहे हैं तो हम लोग उसको इसी मेथड से देखते हैं। इसमें कुछ नहीं करना, साफ साफ लिखा हुआ है कि tan थीटा की वैल्यू ये है और यहाँ पर tan थीटा फंसा हुआ है, यानी डायरेक्ट हम लोग को tan थीटा की वैल्यू पुट कर देनी है। तो सोल्यूशन होगा, यहाँ पर ये हो जाएगा two tan theta upon one minus tan square theta, तो हो जाएगा टू tan थीटा की वैल्यू कितनी है one upon root three upon one minus one upon root three. अब लेकिन इसमें tan थीटा का क्या स्क्वायर लगा हुआ है, तो यहाँ पर भी वैल्यू में लगा देंगे स्क्वायर। अब इसको सिंपल से हम लोग को बस सॉल्व करना है। ऊपर तो हो जाएगा मल्टीप्लाई, डायरेक्ट टू वन ज़ा टू अपॉन रूट थ्री, ये क्या होगा वन माइनस वन का स्क्वायर वन, रूट थ्री का स्क्वायर कितना होगा थ्री। अब यहाँ पर देख रहे हैं एलसीएम से सॉल्व कर सकते हैं, तो हो जाएगा, ये भी सिखाया जा चुका है पीछे की वीडियो में, थ्री वन ज़ा थ्री, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई, थ्री वन ज़ा थ्री, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई, वन वन ज़ा वन, बीच में साइन जो है वो लगा दो और बीच में ये जो लगाए ओवर यानी अपॉन वो लगा दो। ऊपर क्या लिखा है, ऊपर कुछ हम लोग ने किया नहीं तो हम लोग को एज इट इज़ लिख देना है। यहाँ पर सॉल्व करेंगे थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा टू, तो पहले लिख लेते ऊपर two upon root three upon, इसको सॉल्व करने पर कितना आएगा टू, तो हो जाएगा टू। उसके बाद क्या है अपॉन थ्री। अब जब इसको सॉल्व करते हैं तो इसको क्या ले जाते हैं ऊपर ले जाते हैं, और वो भी इसके रेसिप्रोकल के साथ, यानी ये जो नीचे लिखा है वो हो जाएगा ऊपर और जो ऊपर लिखा है वो हो जाएगा नीचे। टू अपॉन थ्री का थ्री अपॉन टू, टू से टू कैंसिल, कितना बचा थ्री अपॉन रूट थ्री। अब रूट थ्री कभी हम लोग नीचे लिखते नहीं है या कोई भी रूट का नंबर नहीं लिखते हैं, तो रूट थ्री और रूट थ्री हो जाएगा डिवाइड एंड मल्टीप्लाई, तो हो जाएगा रूट थ्री रूट थ्री यानी थ्री, ये हो जाएगा ऊपर थ्री और root three cancel, three three cancel, इस हिसाब से आंसर कितना आ जाएगा रूट थ्री।
अगला क्वेश्चन है, if sine theta equals to four upon five then find the value of three sec theta minus five cos theta. इस टाइप के क्वेश्चन एमसीक्यूज में बहुत आते हैं, तो इसको थोड़ा सही समझना। देखो इसमें क्या करना है, हम लोग को दो बार वैल्यू निकालनी है, एक बार सेक थीटा की और एक बार कॉस थीटा की, और साथ में ही उसको in the form of equation दे दिया है। इक्वेशन नहीं वेरिएबल्स कह सकते हैं क्योंकि यहाँ पर इक्वल कुछ नहीं है। तो यहाँ पर फिलहाल हमें सेक थीटा और कॉस थीटा दोनों की वैल्यू निकाल के थ्री और फाइव से मल्टीप्लाई करके माइनस करना है खाली। तो देखते हैं क्वेश्चन। फर्स्ट ऑफ ऑल वही काम है कि साइन थीटा की वैल्यू दी है फोर अपॉन फाइव और साइन थीटा होता है
परपेंडिकुलर हाइट अपॉन हाइपोटेनस। तो बनाते हैं यहाँ पर, ये होगा पी, ये होगा एच और ये हो जाएगा बी। पी कितना है 4, तो ये हो जाएगा 4, एच कितना है 5 और ये हो जाएगा बेस। अब हम लोग ने सबसे पहले ऐसे ही निकाला था 5 4 और हमेशा इसका आंसर 3 आता है। इसको आप लोग बार बार करके, अ, लिख भी सकते हो कि देखो अगर 3 4 होगा तो हाइपोटेनस हमेशा 5 ही आएगा। तो यहाँ पर जब हाइपोटेनस 5 है और यहाँ पर 4 है तो ऑलरेडी बी भी 3 ही होने वाला है। तो इस हिसाब से आप टाइम थोड़ा बचा सकते हो एम सी क्यूज़ वाले क्वेश्चन में, नहीं तो उसको बाय पाइथागोरस थ्योरम से सॉल्व कर सकते हैं कि इसका आंसर कितना होगा 3। फिलहाल हमें सभी की वैल्यू पता हो गई। अब क्या निकालना है, सेक थीटा। तो सेक थीटा इक्वल्स टू कितना होगा, एच अपॉन बी। एच कितना था, एच था 5 और बेस कितना निकला है 3। उसके बाद निकालना कॉस थीटा। कॉस थीटा हम ऐसे भी निकाल सकते हैं, जानते हैं सेक थीटा का जस्ट ये रिवर्स होता है। तो जब रिवर्स होगा और उसकी वैल्यू अगर फाइव अपॉन थ्री है तो उसकी वैल्यू हो जाएगी थ्री अपॉन फाइव। तो इस हिसाब से हमने दोनों की वैल्यू निकाल ली। अब सिर्फ और सिर्फ इसकी वैल्यू निकालने के लिए हमें इसकी वैल्यू पुट करनी होगी। निकालना क्या था, three sec theta minus five cos theta, यहाँ पर ये अलग से लिखना है। तो वैल्यू रखते हैं 3, सेक थीटा की वैल्यू कितनी थी फाइव अपॉन थ्री, फिर क्या है माइनस फाइव कॉस थीटा की वैल्यू थ्री अपॉन फाइव, थ्री से थ्री कैंसिल, फाइव से फाइव कैंसिल, कितना बचा यहाँ पर बचा सिर्फ और सिर्फ फाइव माइनस ये बचा 3, तो फाइव माइनस थ्री हो जाएगा 2। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 2। अगला क्वेश्चन लिखा है if four sine theta equals to three, यहाँ पर साइन नहीं है, यहाँ पर होगा tan. If four tan theta equals to three then show that four sine theta plus three cos theta upon eight sine theta plus five cos theta equals to six upon eleven. अब की हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। तो यहाँ पर सोल्यूशन ही डालते हैं, अब की क्या डालते हैं, यहाँ पे प्रूफ डालते हैं, यानी अब हम लोग प्रूविंग करने आ रहे हैं। तो ओवरऑल हमने देख लिया कि यहाँ पर साइन थीटा की वैल्यू निकालनी पड़ेगी और कॉस की, क्योंकि नीचे भी साइन है कॉस है, यानी ओवरऑल हमें एक निकालना है साइन और एक बार निकालना है कॉस। तो निकालते हैं, सबसे पहले दिया है tan theta equals to three. अब की देखो क्या घुमा दिया क्वेश्चन को, यहाँ पर 4 कर दिया है, तो कुछ नहीं, 4 यहाँ पे मल्टीप्लाई है तो यहाँ पर आ जाएगा डिवाइड में, तो सिर्फ और सिर्फ हमें 4 को नीचे लिखना होगा, तो यहाँ पर हो जाएगा 4। अब हम जानते हैं टेन थीटा की वैल्यू कितनी होती है in the form of ratio, तो ये हो जाता है P upon B. Again Pythagoras, यहाँ पर देखो फिर से पी की वैल्यू कितनी है 3, ये होता है पी, और बेस कितना है 4, तो फिर से देखो 3 और 4, तो आंसर कितना होगा हाइपोटेनस का 5। ये ध्यान रखना 5 जो मतलब हाइपोटेनस होगा वो दोनों से बड़ा ही होना चाहिए, तो ये हो जाएगा 5। नहीं तो आप लोग बाई पाइथागोरस थ्योरम इसको निकाल लेना, हम लोग पहले निकाल चुके हैं इसको।
तो अब निकालना क्या, साइन और कॉस। तो पहले हम लोग निकाल लेते हैं साइन। साइन क्या होता है, पी अपॉन एच। पी कितना है थ्री, हाइपोटेनस कितना फाइव। उसके बाद किसकी नीड है, कॉस की। कॉस क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनस। बेस कितना हो गया फोर, हाइपोटेनस कितना फाइव। दोनों की वैल्यू निकल आई है। अब सिर्फ और सिर्फ दोनों की वैल्यू उठा के हमें यहाँ पर पुट करनी है। तो जगह four sine theta three cos theta plus three cos theta upon eight sine theta plus five cos theta, और इसको प्रूफ करना है सिक्स अपॉन इलेवन के। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्या लिखेंगे बोर्ड में, यहाँ पे लिखेंगे L H S. L H S क्या, इसको फिर से नोट डाउन कर लेना। उसके बाद हम लोग यहाँ पर रखते हैं value four multiply sine theta की वैल्यू कितनी थी, यहाँ पर लिख लेते हैं three upon five, three upon five, और कॉस की वैल्यू कितनी निकली फोर अपॉन फाइव। तो वैल्यू पुट करते हैं, साइन थीटा कितना होगा थ्री अपॉन फाइव प्लस ये था थ्री, और कॉस थीटा की वैल्यू कितनी है four upon five upon equal लगाएंगे होल अपॉन के बराबर, नीचे है एट, साइन थीटा कितना है again three upon five plus ये फाइव और कॉस थीटा हो जाएगा फोर अपॉन फाइव। अब इसको सिंपली हम लोग को सॉल्व करके सिक्स अपॉन इलेवन लाना है, सिक्स अपॉन इलेवन लाना है। तो होगा फोर थ्री यानी फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व अपॉन ये हो जाएगा फाइव प्लस ये हो जाएगा, ये भी हो जाएगा twelve upon five whole upon ये हो जाएगा एट थ्री यानी एट थ्री ज़ा twenty four upon five plus five four ज़ा ट्वेंटी अपॉन फाइव। जब डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो ऊपर नंबर को एज इट इज़ लिख देते हैं, वो भी उनके साइन के साथ। तो जब साइन के साथ लिखेंगे तो ट्वेल्व और ट्वेल्व क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, तो डायरेक्ट लिख लेते हैं यहाँ पर ट्वेंटी फोर अपॉन, यहाँ पर भी डिनोमिनेटर सेम है, डिनोमिनेटर सेम है, और ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी मिलके हो जाएगा फोर्टी फोर। फाइव से फाइव कैंसिल, बचा कितना ट्वेंटी फोर अपॉन फोर्टी फोर। अब इसको टू से डिवाइड करते हैं, ये हो जाएगा ट्वेल्व, ये हो जाएगा ट्वेंटी टू, फिर हो जाएगा सिक्स और ये हो जाएगा इलेवन। तो ओवरऑल कितना आ गया सिक्स अपॉन इलेवन, जो कि किसके इक्वल है, इक्वल है आर एच एस के, और ये हमें प्रूफ करना था, तो हैंस प्रूफ। तो इस हिसाब से हमने देखे इस एक्सरसाइज के, अ, लगभग सेवन क्वेश्चंस को। अब आगे के क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे Next Video में।